हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा चार हिंदी की वर्कशीट छः हल करेंगे। पाठ है पापा जब बच्चे थे। तो चलिए करते हैं वर्कशीट हल। प्रश्न एक, नीचे दिए गए शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करो। यहाँ पर चार शब्द दिए हुए हैं और, परंतु, इसलिए, क्योंकि। हमें प्रत्येक शब्द का वाक्य बनाना है। तो चलिए पहला वाक्य बनाते हैं। शब्द है और, इससे वाक्य बनेगा राम और मोहन खेल रहे हैं। राम और मोहन खेल रहे हैं। दूसरा शब्द है परंतु। परंतु से वाक्य बनाएंगे, मैं डॉक्टर बनना चाहता था परंतु इंजीनियर बन गया। तीसरा शब्द है इसलिए, वाक्य बनाएंगे, राधा को नींद आ रही थी इसलिए वह सो गई। चौथा शब्द है क्योंकि। क्योंकि से वाक्य बनाएंगे, कल मैं विद्यालय नहीं जा सका क्योंकि मुझे बुखार था। तो बच्चों, यहाँ हमने शब्दों से वाक्य बनाए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, रिक्त स्थानों में उचित विशेषण लिखो। यहाँ पर खाली स्थान दिया हुआ है और उसके बाद शब्द। शब्द से पहले हमें उचित विशेषण लिखना है। जैसे पहले में आएगा अच्छा इंसान, पहला है डैश इंसान, तो हम यहाँ विशेषण लगाएंगे अच्छा इंसान। विशेषण आपको पता ही है कि विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। हम अच्छा इंसान भी लिख सकते हैं, बुरा इंसान भी लिख सकते हैं, घमंडी इंसान भी लिख सकते हैं, भला इंसान भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ अच्छा लिख रहा हूँ, अच्छा इंसान। दूसरा डैश कुत्ता, यहाँ खाली स्थान में वफादार लिखेंगे, वफादार कुत्ता। तीसरा डैश भोजन, स्वादिष्ट भोजन। चौथा डैश आइसक्रीम, ठंडी आइसक्रीम। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, इन्हें क्या कहकर बुलाओगे? पहला, पापा के बड़े भाई ताऊ जी। दूसरा, पापा की बहन बुआ जी। तीसरा, माँ की बहन मौसी जी। चौथा, बहन के पति जीजा जी।
पांचवा, पापा के छोटे भाई, चाचा जी। छठा, माँ का भाई, मामा जी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर दो वाक्य लिखो। हमें यहाँ पर कुछ चित्र दिए हुए हैं। प्रत्येक चित्र को देखकर दो वाक्य लिखते हैं। तो पहला चित्र है जिसमें कि एक डॉक्टर बच्चे की जांच कर रहा है। पहले चित्र में वाक्य बनाएंगे, डॉक्टर बच्चे की जांच कर रहा है। इसी में दूसरा वाक्य बनाएंगे, बच्चा स्टूल पर बैठा है। दूसरे चित्र को देखकर वाक्य लिखेंगे, नर्स की गोद में छोटा बच्चा है। दूसरा वाक्य बनाएंगे, बच्चा दूध पी रहा है। तीसरा चित्र देखकर वाक्य बनाएंगे, अग्निशामक ब्रैकेट में लिखेंगे फायरमैन आग बुझा रहा है। दूसरा वाक्य बनाएंगे, अग्निशामक ब्रैकेट में फायरमैन के सिर पर टोपी है। अग्निशामक को हम फायरमैन भी कहते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चौथे चित्र के लिए वाक्य बनाएंगे। पहला वाक्य, डाकिया पत्र बांट रहा है। दूसरा वाक्य, डाकिए के हाथ में एक पत्र है। एक और वाक्य भी बना सकते हैं, जैसे डाकिए के पास एक थैला है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। प्रश्न पाँच, पिता दिवस का एक शुभकामना पत्र ग्रीटिंग कार्ड बनाकर उसमें रंग भरें और एक संदेश लिखें। तो प्यारे बच्चों, यह कार्य आपको स्वयं करना है। आपकी मदद के लिए मैं यहाँ पर ग्रीटिंग कार्ड्स की कुछ पिक्चर्स डाल रहा हूँ, जिन्हें देखकर आप ग्रीटिंग कार्ड्स बना सकते हैं। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ पूरी होती है। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel KNOWLEDGE KINGDOM। Thank you.